हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग SSC MTS एग्जाम 2023 के 1 सितंबर की आल शिफ्ट में पूछे जा सकने वाले जीके जीएस व करंट अफेयर्स के संभावित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों ये वीडियो हमारे आपके SSC MTS एग्जाम प्रीवियस में पूछे गए प्रश्नों के टॉपिक्स व लेवल, इसके अलावा दोस्तों एसएससी जीडी, एसएससी सीजीएल व सीएचएसएल में रिपीट हुए प्रश्नों को भी शामिल करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सन्ट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि जीके जीएस व करंट अफेयर्स के टॉपिक से आप लोग SSC MTS एग्जाम 2023 में अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन संभावित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? करंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। राइट आंसर होगा नोवाक जोकोविच ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है बत्तीसवें व्यास सम्मान 2022। क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, बत्तीसवें व्यास सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली पंचवर्षीय योजना कब शुरू की गई? पंचवर्षीय योजना भी दोस्तों आप लोगों का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। कुल कितनी चलाई गई थी, समय क्या क्या थे, लक्ष्य कितना रखा गया था, प्राप्तियां कितनी हुई, किस मॉडल पे आधारित थे, ये सारे क्वेश्चन दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट बनते हैं जो हम लोग कवर करने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन था दोस्तों हमारा, भारत में पहली पंचवर्षीय योजना कब शुरू की गई? राइट आंसर होगा एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किस देश की टीम ने जीता? तो भारत ने जीता है। अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग का गठन कब हुआ? दोस्तों नीति आयोग का गठन कब हुआ? सबसे पहले नीति का फुल फॉर्म पे बात करेंगे तो नीति का फुल फॉर्म होता है दोस्तों national institute for transforming India, और इसका गठन हुआ था एक जनवरी 2015 में। और इसके दोस्तों प्रथम उपाध्यक्ष थे अरविंद पनगढ़िया, वह प्रथम दोस्तों सीईओ यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मुख्य कार्यकारी अधिकारी थे सिंधु श्री खुल्लर। वर्तमान में बात करें तो उपाध्यक्ष हैं सुमन के बेरी और इनके सीईओ हैं वीवीआर सुब्रमण्यम। ध्यान रखेंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को यूएनईएससीओ यानी कि United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन इसका पूरा नाम है, फुल फॉर्म है। इसका मुख्यालय बताना है दोस्तों तो फ्रांस की राजधानी पेरिस में है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, महिला हॉकी जूनियर एशिया कप 2023। क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, महिला हॉकी जूनियर एशिया कप 2023 का खिताब किसने जीता? तो ये भी भारत ने ही जीता है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो बदरुद्दीन तैयब जी थे और प्रथम महिला अध्यक्ष थी एनी बेसेंट। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बने हैं? तो Praveen Kumar Srivastava, most important question. Next, भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। और दोस्तों कैबिनेट मिशन प्लान के अधीन संविधान सभा का गठन किया गया था, ये भी बार बार पूछा था। और टोटल सदस्यों की संख्या तीन सौ नवासी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्यार्थ प्रकाश किसकी कृति है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती की है। इन्होंने आर्य समाज की स्थापना भी की थी और वेदों की ओर लौटो का नारा भी दिया था। अगला क्वेश्चन है, घूमर किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य है? तो राजस्थान राज्य का है। नेक्स्ट, विश्वकर्मा कामगार कल्याण योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो राजस्थान राज्य के द्वारा शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन, एफ I H राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो वी के पांडियन को। किसे? वी के पांडियन को सम्मानित किया गया है एफ I H राष्ट्रीय पुरस्कार दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस से। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, देश का पहला संविधान साक्षर जिला किसे घोषित किया गया? देश का पहला संविधान साक्षर जिला किसे घोषित किया गया? तो एर्नाकुलम को किया गया है, जो कि केरल राज्य में पड़ता है। अगला क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस 2023 पर मुख्य अतिथि कौन थे? तो दोस्तों अब्देल फताह अल सिसी थे, जो कि मिस्र के राष्ट्रपति हैं। अगला क्वेश्चन, हरिप्रसाद चौरसिया किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? तो ये दोस्तों बांसुरी वादक थे। नेक्स्ट, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? राइट आंसर होगा 5 मार्च 1931 में। अगला क्वेश्चन, ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? तो दुग्ध उत्पादन से है। अगला क्वेश्चन, पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो सितार वादक हैं। मुख्य रूप से 6 से 7 लोग हैं दोस्तों, आपके हर शिफ्ट में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, प्रमुख वादक और वाद्य यंत्र। अगला क्वेश्चन है, वरुण नौसेना अभ्यास, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, करंट का है। वरुण नौसेना अभ्यास भारत और किस देश के मध्य आयोजित हुआ? तो भारत और फ्रांस के बीच में आयोजित किया गया है। नेक्स्ट, 2023 कितने व्यक्तियों को 2023 में कितने व्यक्तियों को पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया? तो टोटल 6 व्यक्तियों को दिया गया है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मैकमोहन रेखा को हाल हाल ही में औपचारिक रूप से मैकमोहन रेखा को किस देश ने मान्यता दी है? तो अमेरिका के द्वारा। मैकमोहन रेखा कहाँ पड़ता है दोस्तों? भारत और चीन के बीच में। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को हुई थी। डब्ल्यू सी बनर्जी इसके प्रथम अध्यक्ष थे। टोटल बहत्तर प्रतिनिधियों ने इसमें भाग लिया था। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल के सबसे निचली परत को क्या कहते हैं? तो क्षोभ मंडल कहा जाता है। बादल इसी मंडल में बनते हैं और वर्षा इसी मंडल में होती है। इसके ऊपर समताप मंडल है, समताप मंडल जो कि वायुयान परिवहन के लिए जाना जाता है, और इसी के ऊपरी हिस्से पर ओजोन परत का विस्तार है जो कि सूर्य से निकलने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से हमारी रक्षा करता है। उसके ऊपर दोस्तों मध्यमंडल है, मध्यमंडल के ऊपर आयनमंडल है जो कि रेडियो प्रसार, रेडियो किरणों के प्रसारण के लिए जाना जाता है, और सबसे ऊपरी हिस्से पर बहिर्मंडल का विस्तार है। क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस है? तो नाइट्रोजन है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक से है दोस्तों, मूल अधिकार यानी कि फंडामेंटल राइट्स से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का वर्णन है तो अनुच्छेद 12 से लेकर अनुच्छेद 35 तक है और यह संविधान का भाग 3 है। अगला क्वेश्चन, अकबर ने दीन ए इलाही का परिवर्तन किस वर्ष किया? तो पंद्रह सौ बयासी में किया था। क्वेश्चन को पलट के भी पूछा जाता है कि दीन ए इलाही का परिवर्तन किसने किया था? तो हमारा राइट आंसर होगा अकबर ने। अगला क्वेश्चन, सबसे बड़ा लिखित संविधान किस देश का है? तो भारत का, और भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। नेक्स्ट, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर निर्मित है? राइट आंसर होगा सतलज नदी पर। लोकेशन की बात करें तो पंजाब राज्य में।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2023, करंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो महाराष्ट्र में किया गया है। नेक्स्ट, सत्यशोधक समाज की स्थापना तो ज्योतिबा फूले के द्वारा की गई। शाहनामा किस की रचयिता कौन है? राइट आंसर होगा फिरदौसी। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। दोस्तों इसके अलावा हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES के द्वारा Uttar Pradesh police constable, Bihar police constable, Delhi police constable, UPPSC RO ARO, UP triple S C PET व यूपी ट्रिपल एस सी से जुड़ी अन्य विभिन्न वैकेंसियों के टेस्ट सीरीज व मॉडल पेपर दिए जा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग इनके कंप्यूटर हैं, एक अच्छी प्रिपरेशन चाहते हैं तो आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को सब्सक्राइब जरूर करें। अगला क्वेश्चन है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान एक सींग वाले गहने के लिए प्रसिद्ध है। दोस्तों लोकेशन बताने की भारत के किस राज्य में स्थित है? तो असम राज्य में। नेक्स्ट, संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था का प्रावधान है? तो भाग नौ है। अनुसूची कितनी है दोस्तों? ग्यारहवीं अनुसूची है। नेक्स्ट, सरकारी सरकारिया आयोग यानी कि सरकारिया कमीशन किसको लेकर बनाया गया था, किससे संबंधित है? तो केंद्र संबंधों को लेकर ये बनाया गया था। बार बार पूछा गया, हाईलाइटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट, किस विटामिन के कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता? तो विटामिन के है। ये क्वेश्चन पलट के पूछा जाता है, हीमोफीलिया रोग से ग्रसित व्यक्ति में कौन से विटामिन की कमी होती है? तब भी विटामिन के बनेगा। यानी कि हीमोफीलिया रोग से ग्रसित व्यक्ति में विटामिन के की कमी होती है, जिसके कारण रक्त का थक्का नहीं बनता और रक्त का थक्का न बनने के कारण खून का बहना बंद नहीं होता है। अगला क्वेश्चन, डीएनए का प्रमुख कार्य आनुवंशिक क्रियाओं का संचालन करना। डीएनए का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक अम्ल होता है। अगला क्वेश्चन, विटामिन सी का रासायनिक नाम है तो एस्कॉर्बिक अम्ल है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौर्य शासक अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में किया था। हम लोग बार बार चर्चा कर चुके हैं। यानी कि इनका ऐसे भी पूछा जाता है कलिंग विजय कब, तो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, और कलिंग विजय इनके तेरहवें शिलालेख में वर्णित है, ये भी बार बार पूछा जाता है। उसके बाद दोस्तों इन्होंने कलिंग विजय के बाद में यानी कि कलिंग युद्ध में भारी रक्तपात होता जिसको देखकर इन्होंने युद्ध नीति को छोड़कर धम्म नीति का प्रतिपादन किया और ये बौद्ध धर्म के अनुयायी बने थे। इनका एक लोकप्रिय उपनाम भी है देवनाम प्रियदर्शी। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस कौन बने? अनिल चौहान आपका राइट आंसर होगा। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन करंट का दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जी से जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023। क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, जी शिखर जी सेवन शिखर सम्मेलन, जी ट्वेंटी अलग होता है दोस्तों और जी सेवन अलग होता है। जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ? तो ये हिरोशिमा में किया गया, जापान में। नेक्स्ट, भारत के अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? कौस्तु चटर्जी। नेक्स्ट, भूकंपीय तरंगों को किस यंत्र से मापा जाता है? राइट आंसर होगा सिस्मोग्राफ से। नेक्स्ट, आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? राइट आंसर होगा हॉकी से। नेक्स्ट, शिव कुमार शर्मा का संबंध किस वाद्य यंत्र से? तो संतूर से। टोटल कवर कर चुके हैं दोस्तों, यहीं से प्रमुख वादक वाद्य यंत्र पूछे जाएंगे, पाँच से छह हम लोग देख चुके हैं इसी वीडियो में। नेक्स्ट, राष्ट्रीय विकास परिषद यानी कि एनडीसी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ बावन में हुई थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसरो का पूरा नाम पूछा जा सकता है क्योंकि आप लोग जानते हैं दोस्तों कि इसरो के द्वारा हाल ही में चौदह जुलाई दो हज़ार को दो बजकर पैंतीस मिनट पर चंद्रयान थ्री लॉन्च किया गया, जो कि तेईस अगस्त 2023 को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक लैंड हुआ। इसे जिस दोस्तों रॉकेट से लॉन्च किया गया उसका नाम है L B M three M four. अब यहाँ पे इसका पूरा नाम पूछ बता दोस्तों पूछा जा रहा है तो पूरा नाम होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध ने अपना उपदेश कहा, पहला उपदेश कहाँ दिया? तो सारनाथ में दिया था, जिसे हम लोग धर्म चक्र परिवर्तन के नाम से जानते हैं, और उन्होंने अपने उपदेश पाली भाषा में दिए थे। नेक्स्ट, भारत में गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? राइट आंसर होगा कुतुबुद्दीन ऐबक। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिसको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.